नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कर्क राशि यानी कि चंद्रमा आपकी राशि के स्वामी हो गए, भगवान शिव के मस्तक पर चंद्रमा विराजमान है, यानी कि आपकी राशि के ऊपर भगवान शिव की कुछ विशेष कृपा हमेशा बरसती रहती है। भगवान भगवान जब भी कोई मुसीबत आती है तो अधिकतर लोग भगवान का नाम लेते हैं। हे भगवान हमें ये दे दे, हे भगवान मेरे मन की इच्छा पूरी कर दे। और जब कोई नुकसान हो जाता है तो कहते हे भगवान तूने क्या कर दिया, हे भगवान मुझे अच्छे दिन दिखा, हे भगवान मेरे अच्छे दिन कब आएंगे, हे भगवान मुझे सफलता कब मिलेगी, हे भगवान मेरी किस्मत कब पलटेगी, हे भगवान तू कहाँ छुपा बैठा है, दिखाई क्यों नहीं देता, रोज तेरे मंदिर में घंटियां बजा रहे हैं, धूप बत्ती जला रहे हैं, प्रसाद चढ़ा रहे हैं, लेकिन तुम हो कि सामने नहीं आते। अरे अब तो निकलो बाहर और मेरी बात सुनो, कब तुम मेरी इच्छा पूरी करोगे। भगवान के पीछे हाथ धोकर दुनिया पड़ी है। भगवान कह रहा है कि भाई सब्र करो, सब्र करो, तुम्हारे लिए मैं निकलता हूं तो, तो दूसरा आ जाता है। मेरी सुनो, अरे किसकी सुनूं, इसकी सुनूं या उसकी सुनूं? तो भगवान ने कहा चलो मैं सारे कर्क राशि वालों की एक साथ सुन लेता हूं, लेकिन मेरी दो शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी। दूसरी शर्त यह है कि तुम्हें अपनी जो जन्म कुंडली है उसमें बैठे हुए जो ग्रह हैं उनको मजबूत करना पड़ेगा। मैं तुम्हारी सौ बातें मान रहा हूं, तुम मेरी दो बातें मान लो। तो जो भी कर्क राशि के जातक जातिकाओं की जन्म कुंडली में ग्रह मजबूत हैं उनके लिए नवंबर का महीना शुभ पांच संकेत लेकर आ रहा है। और जिन भी कर्क राशि वालों ने ये ठान लिया है कि ग्रह भी मजबूत है और मेहनत भी करेंगे, उनके लिए सफलता के रास्ते खुले हैं। अब आपको देखना है कि आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं कि नहीं हैं और आप मेहनत करेंगे या नहीं करेंगे। ये दो बातें आपके ऊपर, बाकी सारी बातें भगवान ने जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली। आपकी सफलता की जिम्मेदारी भगवान के ऊपर है। भगवान ने कसम खाई है कि मैं तुम्हें सफल बना दूंगा, तुम मेरी दो बातें मान लेना।
तो आइए जानते हैं सफलता का कौन सा वो पहला संकेत है जो भगवान आपको दे रहे हैं। आपको पहला शुभ संकेत दे रहे हैं बुध देव। चौथे घर में बैठेंगे बुध देव, आपके घर में खुशियां लेकर आएंगे, व्यापार को काफी अच्छा कर देंगे, नौकरी में चल रही गड़बड़ियों को सही कर देंगे, बुद्धि को अच्छा कर देंगे, आपका दिमाग चमत्कारी बना देंगे, शानदार बुद्धि का प्रयोग करके आप सफलता को हासिल कर लेंगे, बड़ी-बड़ी समस्याओं को चुटकियों में निपटा देंगे, खत्म कर देंगे समस्याओं को, जड़ से मिटा देंगे परेशानियों को, विरोधियों को समाप्त कर देंगे। अच्छे और बढ़िया आगे बढ़ने वाले विचारों के साथ, सही रणनीति के साथ और सही वक्त को समझते हुए आप आगे बढ़ेंगे। बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई में लगेगा, जीवन का संघर्ष कम हो जाएगा, सारे वही काम करेंगे जिसमें आपको फायदा होगा। समय का सदुपयोग करेंगे, समय की बर्बादी नहीं करेंगे, जुबान से गलत शब्द नहीं निकालेंगे। नौकरी में तरक्की, वेतन में वृद्धि, व्यापार में ग्राहकों का बढ़ना, काम दाम का आगे बढ़ना लगा रहेगा। आपके घर में नई शुरुआत होगी, आपके घर में नए कामों की शुरुआत होगी, घर में नई नई चीजें आएंगी, पुरानी चीजें जाएंगी, नई नई चीजों का आनंद लेंगे, मन की अभिलाषाएं पूरी होंगी, मेहमानों के साथ बातचीत होगी, दोस्ती यारी बढ़िया चलेगी, आविष्कारी दिमाग होगा, चमत्कार करेंगे और बढ़िया दिमाग से दुनिया पर राज करेंगे। नौकरी हो या व्यापार हो, काम की तारीफ होगी, आपकी जुबान से निकलने वाला शब्द आपको सफलता दिलाएगा। दूसरा शुभ संकेत आपको मिल रहा है कर्क राशि वालों को। दूसरा शुभ संकेत प्राप्त होगा शुक्रदेव की कृपा के द्वारा। शुक्रदेव चौथे घर में मालव्य योग का निर्माण करेंगे। पंच महापुरुष योग बनता है ये मालव्य योग। शुक्र की दृष्टि दशम भाव पर होगी। कर्म क्षेत्र में, नौकरी में, व्यापार में जबरदस्त सफलता प्राप्त हो जाएगी। आपके सभी कामों में पंख लग जाएंगे, यानी कि कामों में रफ्तार आ जाएगी, आपके आमदनी बढ़ती चली जाएगी, आमदनी बढ़ेगी, दिल खुश इंसान हो जाएंगे, आपकी अधूरी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी, पारिवारिक जीवन सुखमय हो जाएगा, पति पत्नी का प्यार होगा, कुंवारों के लिए रिश्तों की बात चलेगी, घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद होगा, महिलाओं का बोलबाला होगा, सेहत सही रहेगी, खुशी प्राप्त होगी, खुशी प्राप्त होगी, प्रेम विवाह के योग बनेंगे। भौतिक सुख साधन, घर में भौतिक सुख साधन क्या है, आपको क्या जरूरत है, आपको सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत होती है? बढ़िया नौकरी की। नौकरी से क्या मिलना चाहिए? अच्छा पैसा। व्यापार अच्छा हो, व्यापार से क्या मिलता है? अच्छा पैसा। और पैसा किस काम आता है? पैसा काम आता है सुंदर आभूषण खरीदने के, पैसा काम आता है बढ़िया कपड़े के, पैसा काम आता है शरीर को चमकाने के लिए, बाल कटवाने के लिए, जूते चप्पल लेने के लिए, घर में बड़ी बड़ी चीजों को लेने के लिए, कैमरा लेने के लिए, वॉशिंग मशीन लेने के लिए, न जाने कितनी चीजों को लेने के लिए। तो पैसा आया तो घर में सुख आया, पैसा आया तो बैंक बैलेंस बढ़ा, पैसा आया तो रुतबा बढ़ा, पैसा आया तो गाड़ी आई, पैसा आया तो बढ़िया होटलों में खाना खाया। तो ये सब कुछ आपके जीवन में होने वाला है। और पैसा आया तो बच्चों की शिक्षा दीक्षा अच्छी हो गई, पैसा आया तो बच्चों को अच्छे स्कूल कॉलेज में पढ़ाया, पैसा आया तो देश विदेश की यात्रा करी, पैसा आया तो व्यापार को बड़ा कर लिया, पैसा आया तो सुख सुविधाओं को खरीद कर अपना गुलाम बना दिया। तो ये पैसा आपको मिलेगा। पैसे के साथ दो चीजें और भी मिलेंगी, अच्छी सेहत और प्यार। कहते हैं ना, पैसा तब काम आता है जब परिवार साथ हो, अकेले पैसे का कोई काम नहीं। तो परिवार का साथ होगा, अपनों का साथ होगा और पैसे की भरमार होगी। तीसरा शुभ संकेत जो आपको मिलेगा, बुध और शुक्र का मिलन होगा पांचवें घर में। तो आप समझ लीजिए नारायण, नारायण कौन है? भगवान विष्णु, भगवान श्री कृष्ण आपके द्वारे पर आ रहे हैं, आपके घर पर आ रहे हैं, माँ लक्ष्मी को साथ ला रहे हैं। और आप ये समझ लीजिए तेरह तारीख से महीने के अंत तक माँ लक्ष्मी आपके घर में वास कर जाएंगी, फिर जाएंगी नहीं। आपके अंदर सफलता का जुनून होगा, सफलता पाने के लिए आप कस्में खाएंगे, दृढ़ निश्चय के साथ आगे बढ़ेंगे। आप ऐसे काम करेंगे जैसे आप अभी जवान हो, जैसे आप ऐसे काम करेंगे जैसे आप मतलब आपके अंदर ना वो, वो उत्साह होगा, वो तेज होगा कि आप रुकेंगे नहीं। आपके अंदर जुनून होगा, आपके अंदर करंट होगा। आप जैसे गाड़ी में पेट्रोल डल जाता है तो फिर गाड़ी सौ की स्पीड में भागती है, वैसे आप भागेंगे सफलता को साथ लेकर। प्यार और पैसा दोनों आपके साथ दौड़ा चला आएगा। जीवन साथी की तलाश पूरी होगी, संतान का सुख मिलेगा। जो लोग गर्भ धारण करना चाहती हैं महिलाएं, वो गर्भ धारण कर सकती हैं। प्रेमी प्रेम का शादी के फैसले ले सकते हैं। बहुत दिन हुए हम लोगों ने प्यार के रिश्ते को निभाया, अब पति पत्नी बनने का समय आ गया है, तो इस पर भी बड़ा फैसला लिया जा सकता है। आनंद में डूब जाएंगे, आपके काम की तारीफ होगी। बुद्धिमान, धनवान, खुशहाल, दिलकश, दुनिया को जीतने वाले इंसान होंगे। रोमांच आपके जीवन में होगा, एक्साइटमेंट आपके जीवन में होगी। सुस्त और मरा हुआ जीवन नहीं होगा, जिंदा दिल इंसान होंगे। वक्त बीतेगा शान के साथ, बढ़िया पहनेंगे, बढ़िया खाएंगे, बढ़िया पिएंगे, जवानी जिंदाबाद के नारे लगेंगे। ये जवानी है दीवानी, मौज मस्ती भी होगी। गाते हुए गाने आगे बढ़ते चले जाएंगे, क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। न जाने कितने सुनहरे पल आपको देखने को मिलेंगे, सुहानी शाम देखने को मिलेगी और बैंक बैलेंस बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। परिवार के सदस्यों के चेहरे पर मुस्कुराहट देखने को मिलेगी, रिश्ता मजबूत हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा। अगला संकेत शनिदेव दे रहे हैं, सातवें घर में शनिदेव का बैठना बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है आपके लिए। समझ लीजिए आप बड़े ब्यूरोक्रेट्स, बड़े व्यापारी बन जाएंगे, ईमानदारी की, की सीढ़ी चढ़ेंगे, तरक्की ही तरक्की पाते जाएंगे, अमीर बनेंगे, सोना कमाएंगे, रुपया नहीं डॉलर कमाएंगे। जन्म से आप धनवान हो या ना हो, मेरी बात दोनों कान खोल के सुनिएगा, दोनों कान खोल के सुन लीजिए, फिर तीन बार बोल रहा हूं। आप जन्म से धनवान हो या ना हो, लेकिन जब तक शनि यहां पर बैठे हैं आपको ऐसे मौके देंगे कि आप धनवान बन जाएं। जल्दबाजी में विवाह के बंधन में मत बंधिएगा, जल्दबाजी मत दिखाइएगा। शादीशुदा है तो पत्नी से प्यार करिएगा, शादीशुदा है तो पति का सम्मान करिएगा। जब तक पति पत्नी का सम्मान होता रहेगा, जब तक पति पत्नी की नजरों में एक दूसरे का प्यार बना रहेगा, तब तक शनिदेव धन दौलत की वर्षा करते रहेंगे। जब आपने अपने पति या पत्नी से करी लड़ाई, आपके हाथ से चली जाएगी मलाई, फिर कटोरा खाली हो जाएगा। तो पति पत्नी का प्यार बना रहना चाहिए। और अगर आप शादीशुदा नहीं है तो महिलाओं का सम्मान करें, घर में महिलाएं जो हैं उनका सम्मान करें, घर के बाहर जो महिलाएं हैं उनका सम्मान करें। ऐसा नहीं है कि भाई शादी किसी पत्नी का सम्मान, हर महिला का सम्मान करना है। मकान बन जाएगा, दुकान बन जाएगी। और एक सावधानी और रखनी है, जो लोग पति पत्नी का सम्मान नहीं करेंगे, यानी पति पत्नी का पति पत्नी का एक दूसरे का सम्मान नहीं करेंगे, उनको जीरो रिजल्ट मिलेंगे। और जो लोग शराब और मांसाहार का सेवन करेंगे उनको जीरो रिजल्ट मिलेंगे। ये बात ध्यान रखिएगा। माता पिता की सेवा करेंगे, फिटनेस पर ध्यान देंगे, गरीबी खत्म हो जाएगी। फिर कहता हूं चौथी बार, पैदा गरीब हो सकते हैं लेकिन इस गोचर काल में अमीर बन सकते हैं अपनी मेहनत से और जन्म कुंडली में ग्रहों को मजबूत करके। अगला संकेत जो आपको गुरुदेव दे रहे हैं, नवम भाव में बैठेंगे, मार्गी भी हो जाएंगे 24 तारीख को, तो आपको भाग्य का साथ दिला देंगे, प्यार दिला देंगे, हर काम में ईश्वर का साथ मिल जाएगा, भाग्य का साथ मिल जाएगा, धर्म कर्म से जुड़ जाएंगे। जहां पर धर्म है, जहां पर कर्म है, और धर्म और कर्म का मिलन आपको विजय दिला देगा, आपके जीवन में विजय का झंडा लहराएगा। ये सारे संकेत कहीं ना कहीं खुशियों का वो पिटारा है, खुशियों की वो टोकरी है जो एक एक करके निकलेगी और आपके जीवन में खुशहाली ले आएगी और आप माला माल हो जाएंगे। आनंद में डूब जाइए, भगवान गरीबी मिटा देंगे और आप माला माल हो जाएंगे। भाग्य तुम पर मेहरबान है, ईश्वर तुम पे कदरदान है, ईश्वर की कृपा है तुम पर, ईश्वर की नजर है तुम पर। अब तुम निकम्मे निकलो और आलस में रजाई ओढ़ के बैठे रहो तो भगवान क्या करेगा। पहले ही बोल दिया था, कुंडली में ग्रह मजबूत कर लो और आलस को भगा दो, तुम्हारा कल्याण तय है। किसी को थोड़ा कम, किसी को थोड़ा ज्यादा, ये हो सकता है, लेकिन खाली हाथ कोई नहीं जाएगा।
अपनी जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए दिए गए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं या छोटे-छोटे उपाय करके आप ग्रहों को अच्छा कर सकते हैं। अब शनि को अच्छा करना है तो क्या करना पड़ेगा? कर्म करना पड़ेगा, आलस त्यागना पड़ेगा। गुरु को अच्छा रखना है तो धर्म से जुड़ना पड़ेगा। शुक्र को अच्छा रखना है तो पति पत्नी एक दूसरे का सम्मान करें, हर स्त्री का सम्मान करना पड़ेगा। बुध को अच्छा रखना है तो भाई बहन बुआ बेटी इनका सम्मान करना पड़ेगा। मंगल को अच्छा रखना है तो भाई का सम्मान करना पड़ेगा। चंद्रमा को अच्छा रखना है तो माँ का सम्मान करना पड़ेगा। रिश्तों में ही अगर आप ग्रहों को मजबूत कर लें फिर पूजा पाठ की आवश्यकता नहीं है। बस भगवान को नमस्कार करते रहिए, धर्म से जुड़े रहिए। रिश्तों में भी भगवान बसते हैं। कहते हैं ना, कण कण में इंसान है, भगवान है। तो फिर जो आपके सामने है ना, वो, वो भी किसी ग्रह का ही रूप है, उसको प्रसन्न कर लीजिए। सूर्य को मजबूत करना है, पिता से रिश्ते अच्छे रख लीजिए। एक तरफ आप पहने अंगूठी और दूसरी तरफ पिता को दें गाली, तो ठन ठन गोपाल हो जाएंगे। कुछ लोग ऐसा मैंने देखा, कुछ लोग कहते हैं कि हमारी तो बनती नहीं है लेकिन हमें अंगूठी पहना दो, हम पूजा कर लेंगे, सूर्य के मंत्रों का जाप करेंगे, रोज सूर्य भगवान को जल चढ़ाएंगे और जल चढ़ाने के बाद पिताजी को गाली देंगे, तो क्या सूर्य भगवान भला कर देंगे? कुछ नहीं भला करेंगे, कुछ नहीं होगा। पूरा दुनिया का पानी ले जाके सूर्य के ऊपर चढ़ा दो, कोई फायदा नहीं होगा। जब तक रिश्ते नहीं सुधारोगे तब तक ग्रह नहीं सुधरेंगे, इस बात को याद रख लेना। और मुझसे अगर अपनी जन्म कुंडली की जांच कराना चाहते हो तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हो। बाकी ईश्वर आपका भला करे। नमस्कार।